अरे चिंटू और पिंटू तुम दोने यहां ऊपर छत्य ऊपर क्यों चड़े हुए देखो देखो यह छत्के ऊपर क्यों चड़े हुए चलो तुम नीचे आजाओ तुरन नीचे आओ देखो तुमारे मम्मी बापा हाथ में तुम मोटे मोटे डंडे लेकर आ रहे हैं अभी तुमारी पिटाई करेंगे, नीचे आ जाओ नहीं तो, तुमारी दोनों पिटाई की जाएगे, नीचे आओ, आज तो तुमारी पढ़ाई का दिन है, और देखो, ये A, B, C, D, E, F, ये सारी पढ़ाई तो तुमें करनी है, चलो चलो नीचे आओ तुरंद नीचे आओ अरे वाह ये देखो तुमारे स्कूल टीचर ये तो हाती पर बैट करा है ये छोटे से हाती पर देखो देखो कितने प्यार है है चलो नीचे आओ तुरंद नीचे आजाओ और यहाँ पर बैट जाओ चलो तुम फिंटू यहाँ प रख देते हैं यह है पिंटू की पेंसिल इसको भी यहां रख देते हैं अलो चिंटू तुम पढ़ो A B C D E F वेरी गोड और पिंटू चलो चलो तुम भी पढ़ाई कर लो और तुम यहां पर बैट जाओ ऐसे और तुम पढ़ो 1,2,3,4,5 अरे वह बहुत बढ़ियां चलो अब तुम दोनों एक साथ पढ़ो तुम भी पढ़ो और तुम भी पढ़ो दोनों पढ़ो एक साथ में पढ़ो चलो चलो यह देखो यहाँ पर लिखा हुआ है 1,2,3 अरे तुम भी पढ़ो 1,2,3,4,5 फेरी नाइस और जो अच्छे से पढ़ाई करेगा उसको तो यहाँ हाथी की सवारी करने को दी जाएगी यह छोटे से हाथी की सवारी करने को मिलेगी तो तुम दोनों बढ़ियां से प बेवी क्या कर रही है देखो देखो यहां तो बारवी डॉल की बेवी बैटती है वह क्या कर रही है देखो ओहो बारवी डॉल की बेवी तो यहां सवाल लगा रही है देखो देखो यह दोनों बेवी तो सवाल लगा रही है यहां पर यह कितने अच्छा सवाल लिखा पढ़ाते रहो और इधर देखते रहो और देखो कितना अच्छा सवाल लगाया है ये बार्वी डॉल की बेबी ने ये तो लिखा है 3-2 equal to 1 3-2 equal to 1 लिखा है देखो और ये देखो 3-2 equal to 1 इसने लगाया सवाल कितना अच्छा सवाल लगाया और यह देखो 4 plus 3 equal to 7 यह इन्होंने लगाया है चलो 4 plus 3 equal to 7 यह इसने लगाया है इसने भी बहुत अच्छा जवाब दिया यह तो बहुत smart है यहां देखो यह 2 multiply 4 equal to यहां क्या हो सकता है देखो देखो यहां पर क्या लिखा हो सकता है जो लो आप भी बताओ क्या लिखा है अरे वाह देखो हम देखते हैं यहां पर क्या लिखा है अरे वाह यहां तो 8 लिखा है यह भी सही जवाब है तू multiply four ये तो सही जवाब है बहुत बढ़िया तुम दोनों ने तो बहुत सही जवाब दिया तुम गोले की सवारी करना और तुम यहाँ पर बैटकर अच्छे से पढ़ाई करो तुम दोनों तो बहुत अच्छे से जवाब दे रही हो तुम लोगों को तो बहुत अच्छे स अभी तुम लोग थोड़ा सा बता देना चलो चिंटू पिंटू तुम लोग वहाँ चलके सवाल लगाओ और सवाल लगाने पर अच्छे जवाब देना तो तुमको भी घोड़े की सवारी करने मिलेगी चलो यहां देखो तुम लोगो ने तो बहुत अच्छा सवाल दिया और यह देखो तुम यहां बैट जाओ और इनके सवालों के जवाब देखो और चलो तुम भी यहां से पढ़ाई करो तुम लोग यहां सवालों के जवाब देखो और तुम भी सही से सवाल लगाना अरे वाह बार भी डाल तो बहुत खुश है और देखो यह बार भी डाल के बगल में घुड़ा है देखो कितना प्यारा लग रहा है चलो इसको तो यहां रख देते हैं और देखो देखो इधर देखो यह क्या ओ नो यहां तो दाल चावल रखा हुआ है और दाल चावल को खाने के लिए जंगली बिली आ गई है चलो तुम यहां से भाग जाओ चलो भागो भागो पीछे की तरफ भाग जाओ और देखो एक और जंगली बिली चलो इसको भी भ पवल रखा हुआ है चलो इसका तो पकवान बनाते हैं ये मोटू पद्लू को बहुत भूइक लगी है इनके लिए सारा पकवान इनी दोनों के लिए बन रहा है चलो मोचू पद्लू तुम देखो कैसे पकवान बनाता यह पकवान तो खेचड़ी बनेगा और इस खेचड़ी को बनाने के लिए हम यह बार्वी डॉल की बेबी चलो तुम लोग पढ़ाई तो अच्छी करते और पकवान बनाने में भी साथ दो चलो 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 और यहां पर खड़ों के पकवान बनाओ नो नो तुम तो गिर यहां खड़े हो जाओ और देखो इस बेबी को भी डाल चावल बनाना सिखाते हैं चलो तुम यहां बैट जाओ देखो यहां पर रखा है दाल और यह चावल इन दोनों को मिलकर खिचड़ी बनेगी यहां पर तो बहुत अच्छा पकवान बनेगा और देखो यह मोटू के सिदह कर देते हैं इसको तो यहां रख देते हैं और यह देखो इधैर कौन आ गया यह तो गुड़ा आगया यह तो दाल चामल खाने आया चलो चलो जल्डी से करलो सब्सक्राइब वीडियो को करदो और इनको भी तो बहुत जोरों की भूग लगी है चलो चलो तुम इस रास्ते से चलो और वहां पक्वान बन रहें दाल चावल बने हुए चलो तुम दाल चावल खा लेना और यहां पर बैठ जाओ यह गुड़े के बगल में ऐसे बैठो और यहां पर आराम से इंतजार करो पक्वान बनने का और देखो हाती तुम हाती चलो पीछे चले जाओ तुम वहां जाकर घास खा लेना और यह देखो यहां ओ नो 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 यह तो कुरसी है ओ हो यहां तुका एक्सिडेंट हो गया है यह कार पलट गई है और यह देखो कुड़ा यह तो गिर गया है नीचे च चलो चलो इस कार को तो हम कर देंगे सीधे, चलो चलो इसको कर देते हैं सीधे, चलो सीधे हो जाओ ऐसे, और ये देखो ये तो छोटा बेबी है, ये टकलू बेबी तो इस कार को चला रहा था, चलो तुम यहाँ पर बैट जाओ, और देखो ये चेर भी गिर गई है, चलो इस चेयर को भी सीधे करना पड़ेगा हमको इस चेयर को कर देते हैं हम ऐसे सीधे चोटा सा आदमी गिरिया है यह तो दाल चावल खाने आया तो इसको तो भूग लगी है चलो चलो इसको तो हम दाल चावल बन रहें वहां छोड़ कर आते हैं तुम यहां बैठ जाओ और आराम से बैटो दाल चावल बन जाए तब खाए ना और इस टकलू बेबी को तो हम लोग चलो छोड़ कर आते हैं आगे की चले जाओ यहां पर चले जाओ तो देखा आप लोगों ने हमारा गुडिया वाला काटून और बार्बी डाल का रुटीन लाइफ चिंटू-पिंटू की कहानी मज़ा आया ना ऐसे ही मज़ेदार वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को कर दो सब्सक्राइब वीडि